तो अगर आप भी एक Electric Scooter लेना चाहते हो बट कंफ्यूज हो कि कौन सा आपके लिए सही रहेगा। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? और आज इस video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ best electric scooter in India. जैसे जैसे टाइम बदल रहा है वैसे वैसे टेक्नोलॉजी भी आगे बढ़ रहा है और बढ़ती टेक्नोलॉजी के साथ रहने के लिए बेटर है हम उसको अपनाना सीख ले, नहीं तो लाइफ के ये रेस में हम पीछे ही रह जाएंगे। वैसे ही इम्पोर्टेंट टेक्नोलॉजी है Electric scooters की। आज बहुत से लोग डर भी रहे हैं और शक भी कर रहे हैं कि Electric Scooter लेना सही है कि नहीं, और वही सेम जगह पे बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी इसको परचेस कर लिया है। आप मानो या ना मानो but electric vehicles are the future. तो अगर आप भी एक Electric Scooter लेना चाहते हो बट कंफ्यूज हो कि कौन सा आपके लिए सही रहेगा तो आप लोग सही जगह पे आए हो, क्योंकि ये video में मैंने ऐसे टोटल 10 Electric Scooter को इंक्लूड किया है जो आपके लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकती है। तो चलिए start करते हैं video. Video में 10वें नंबर पे है ओकिनावा ओकी 90। दिखने में यह scooter प्लेजर प्लस जैसा लगता है। इसका एक्स शोरूम प्राइस है one lakh and twenty one thousand. इसमें टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड वोट की इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि पीक पावर जनरेट करती है थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड वाट्स का। बैटरी रेंज भी काफ़ी अच्छी है 160 किलोमीटर्स की, और अगर आप लोग इसको फुल्ली चार्ज करोगे तो उसका फुल्ली चार्ज टाइम है फाइव टू सिक्स आवर्स का। टॉप स्पीड भी काफ़ी अच्छी है 80 टू 90 किलोमीटर पर आवर तक की। फ्रंट एंड रियर दोनों में आप लोगों को डिस्क मिल जाएगा। प्लस व्हील्स का साइज भी बड़ा है 16 इंचेस का, तो सेफ्टी का एक्स्ट्रा श्योरिटी यहाँ पे हो जाता है। इसमें आप लोगों को ई ए बी एस यानी कि इलेक्ट्रॉनिक ए बी एस भी मिल जाएगा with regenerative braking. Loading capacity काफ़ी अच्छा है 150 केजीज का, और इसकी सीट हाइट है 803 एम एम की। All L E D, Bluetooth connectivity, keyless remote, riding modes, fully digital instrument cluster, बड़ा फुटबोर्ड जैसे फीचर्स आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर 9 के scooter का। तो नंबर 9 पे है Hero electric Optima C X. Hero MotoCorp पहले से ही पॉपुलर है एंड ट्रस्टेबल कंपनी है इंडिया के अंदर, और हीरो का ये Electric Scooter बहुत अफोर्डेबल भी है। इसमें दो मॉडल्स है, single battery and dual battery. Single battery का एक्स शोरूम प्राइस है 67,000 और ड्यूअल बैटरी के लिए 85,000। इसमें 550 वाट्स की इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि पीक पावर जनरेट करती है 1200 वाट्स का। इसका रेंज भी काफ़ी अच्छी है 140 किलोमीटर्स की, और चार्जिंग टाइम है फोर टू फाइव आवर्स का। टॉप स्पीड है 45 किलोमीटर पर आवर तक की, बट मेरे हिसाब से सिटी के लिए ये सही चॉइस है। व्हील साइज है इसके 12 इंचेस के जो कि ज़्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। लाइट वेट होने से इसको चलाना बहुत ही ईजी हो जाता है और मेरे हिसाब से ये एक value for money electric scooter है फॉर सिटी राइडिंग। तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर 8 के scooter का। तो नंबर 8 पे है pure E V E Pluto seven G.
इसको मैंने पर्सनली चलाया है और रिव्यू भी किया है। सस्ता भी है और अच्छा ऑप्शन है सिटी के लिए। दिखने में भी अच्छा लगता है और zero to forty only five second में चला जाता है। इसमें 2.5 किलोवाट की बैटरी है जो कि 30 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करती है। Anti theft alarm, alloy wheels, high torque, comfortable riding position, fully digital instrument cluster, keyless entry, Bluetooth connectivity, riding mode जैसे फीचर्स आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। टॉप स्पीड है इसकी 60 किलोमीटर पर आवर तक की और इसका रेंज है 120 किलोमीटर्स का। बैटरी फुल चार्ज करने के लिए आप लोगों को 4 टू लेके 6 आवर्स का टाइम लगेगा और इसका एक्स शोरूम प्राइस है 92,000 मेरे यहाँ पे। तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर 7 के scooter का। तो नंबर 7 पे है हीरो इलेक्ट्रिक फोटोन। हीरो का एक और Electric Scooter दिखने में अच्छा है और थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस देता है ऑप्टिमा से। टॉप स्पीड है इसका 45 किलोमीटर पर आवर तक का और बैटरी रेंज भी इसका डिसेंट है 90 किलोमीटर्स का। फुल बैटरी चार्ज करने के लिए आप लोगों को 4.5 आवर्स का टाइम लगेगा। बहुत ही लाइट वेट है, ओनली 87 केजीज का। लोड कैपेसिटी काफ़ी अच्छा है 150 केजीज का। प्राइस भी कम है, इसमें दो मॉडल्स आते हैं, single battery and dual battery. Single battery का एक्स शोरूम प्राइस है 86,000। इसमें आप लोगों को ऑल एलईडी, 10 इंच के alloy tyre, CBS, regenerative braking, remote lock and anti theft alarm जैसे फीचर्स मिल जाएंगे। इसमें 1200 वाट की इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि पीक पावर जनरेट करती है 1800 वाट का। तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर 6 के scooter का। तो नंबर 6 पे है बाउंस इन्फिनिटी E1। ये Electric Scooter का लुक मुझे पर्सनली अच्छा लगा। सरप्राइज की बात यह है कि ये Electric Scooter आप लोगों को विदाउट बैटरी भी मिलता है और इसका एक्स शोरूम प्राइस है 60,000। बैटरी के साथ आपको ये scooter 82,000 तक मिल जाएगा। इसकी बैटरी आप लोग इजीली स्वैप कर सकते हो इसके बैटरी स्वैपिंग स्टेशन से। One of the most affordable electric scooter ये लिस्ट के अंदर। इसमें 1500 वाट की इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि टॉर्क जनरेट करती है 83 न्यूटन मीटर्स का और चार्जिंग टाइम भी कम है 4 आवर्स तक का। राइडिंग रेंज भी इसका डिसेंट है 85 किलोमीटर्स का और टॉप स्पीड है इसका 65 किलोमीटर पर आवर तक का। ऑल एलईडी, सीबीएस, 12 इंच के alloy wheels, fully digital instrument cluster जैसे फीचर आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर 5 के scooter का। तो नंबर 5 पे है TVS iQube। TVS का आई क्यूब दिखने में टीवीएस जुपिटर जैसा लगता है, बट ये एक Electric Scooter है विद गुड रेंज, अच्छी प्राइसिंग और फीचर्स के साथ। इसमें टोटल आप लोगों को 3 मॉडल्स मिल जाएंगे और सबसे टॉप मॉडल का एक्स शोरूम प्राइस है 1,16,000। ऑल एलईडी, 32 लीटर का अंडर सीट स्टोरेज, 17.78 सेंटीमीटर्स की multi functional touch screen, colour fully digital instrument cluster, Bluetooth connectivity जैसे फीचर्स आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। ओनली 4.2 सेकंड्स के अंदर 0 से लेके 40 की स्पीड अचीव करता है ये scooter. राइडिंग रेंज भी इसका काफ़ी अच्छा है 100 किलोमीटर्स का और चार्जिंग टाइम है 5 आवर्स का। वेट थोड़ा सा ज़्यादा है 130 केजीज का, बट टॉप स्पीड भी काफ़ी अच्छी है 78 किलोमीटर पर आवर तक की। इसमें 3000 वोट की इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि पीक पावर जनरेट करती है 4400 वाट्स का।
तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर चार के Electric Scooter का। तो नंबर चार पे है बजाज चेतक। बजाज का चेतक जो पहले से ही पॉपुलर था, उसको बजाज ने फिर से एज अ Electric Scooter में लॉन्च किया है। दिखने में भी काफ़ी प्यारा लगता है, फुल स्टील बॉडी है इसके अंदर, जिससे ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग एंड लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है। All LED, Bluetooth connectivity, fully digital instrument cluster, CBS जैसे फीचर्स आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। इसमें 3800 वाट्स की इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि पीक पावर जनरेट करती है 4080 वाट्स का, और जिससे टॉप स्पीड आप लोगों को 70 किलोमीटर पर आवर तक की मिलती है। राइडिंग रेंज भी इसकी काफ़ी डिसेंट है, 90 प्लस किलोमीटर्स की। अगर आप लोग फास्ट चार्जिंग यूज़ करोगे तो 4 आवर्स में इसकी बैटरी 0 टू 100, और अगर आप लोग नॉर्मल चार्जिंग यूज़ करोगे तो 4 आवर्स में इसकी बैटरी फुल हो जाएगी। इसका एक्स शोरूम प्राइस है one lakh and fifty thousand top model का। एक्स्ट्रा ट्रस्ट के लिए बजाज आप लोगों को 70,000 किलोमीटर्स की वारंटी भी दे रहा है। तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर तीन के scooter का। तो नंबर तीन पे है Ather 450X generation 3। Smartest, cool looking and fastest selling electric scooter है ये एथर की ओर से, और क्यों नहीं, परफॉर्मेंस में ये Electric Scooter सबसे बेस्ट है। इसमें दो मॉडल्स है, लोअर मॉडल का एक्स शोरूम प्राइस है one lakh and thirty four thousand और अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे तो one lakh and fifty five thousand. इसमें थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड वाट की इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि 26 न्यूटन मीटर टॉर्क देती है और 0 टू 40 ओनली 3.3 सेकेंड में चली जाती है। टॉप स्पीड है इसका 80 किलोमीटर पर आवर तक का। राइडिंग रेंज भी डिसेंट है 105 किलोमीटर तक का। Fully digital touch instrument cluster, CBS, 12 inch के एलॉय व्हील्स, 22 लीटर का under seat storage, Bluetooth connectivity, CBS जैसे फीचर्स आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। बैटरी को फुल चार्जिंग का टाइम है 5 आवर्स का। इसमें 4.8 किलोवाट की मोटर है जो कि 8.5 kilowatt and 72 newton metre torque generate करती है। तो चलिए अभी बात करते हैं नंबर दो के scooter का। तो नंबर दो पे है ओला S1 प्रो। ओला का ये Electric Scooter जब से मार्केट में आया है तब से बहुत ही पॉपुलर है अपने पॉजिटिव और नेगेटिव न्यूज़ के वजह से। प्राइस में भी अफोर्डेबल है, रेंज भी काफ़ी अच्छा डिलीवर करता है, प्लस टॉप स्पीड भी काफ़ी अच्छा है। इसमें फ़िलहाल के लिए एक ही मॉडल है और उसका एक्स शोरूम प्राइस है 85,000। 0 टू 40 की स्पीड ओनली 2.9 सेकंड में अचीव करता है ये scooter. Best in class features आप लोगों को मिल जाएंगे इसके अंदर। 36 लीटर का under seat storage, best colour options, fully digital instrument cluster with touch screen, all LED, Bluetooth connectivity जैसे फीचर्स आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। इसमें 5500 वाट्स की इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि 58 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करती है। इसका बैटरी चार्जिंग टाइम बहुत ही ज़्यादा है मेरे हिसाब से 6.3 आवर्स का, और लोड कैपेसिटी है 150 केजीज की। राइडिंग रेंज है इसका 135 किलोमीटर्स का और टॉप स्पीड है इसका 115 किलोमीटर पर आवर तक का। तो चलिए फाइनली अभी बात करते हैं नंबर एक के scooter का। तो नंबर एक पे है सिंपल वन।
One of the best electric scooter in the list. वैसे प्राइस वाइज थोड़ा सा हाई है एंड टॉप स्पीड काफ़ी अच्छी है। इसका एक्स शोरूम प्राइस है one lakh and nine thousand. Single charge में ये scooter two hundred and thirty six kilometre की रेंज देता है, plus zero to forty only two point seven seven second में चली जाती है। इसकी टॉप स्पीड भी काफ़ी अच्छी है 105 किलोमीटर पर आवर तक की। कलर में भी आप लोगों को काफ़ी अच्छे ऑप्शंस मिल जाएंगे। Fully digital instrument cluster with Bluetooth connectivity and touch screen, all LED जैसे फीचर्स आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। So guys that's it from my side. अगर आप लोगों को ये लिस्ट पसंद आ रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को कोई भी Electric Scooter के रिगार्डिंग डाउट रहेगा तो आप लोग मुझे नीचे comment कर सकते हो या फिर मुझे मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर मैसेज कर सकते हो। Thank you so much guys, bye bye and congratulation for your new scooter.